हेलो बच्चों, तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं पावर। आज कोई इंट्रोडक्शन नहीं, हाँ चैनल का नाम है NEWTON 9.8। तो चलिए हम लोग पावर के बारे में डिस्कस करते हैं। तो सोचिए कि पावर का आइडिया कहाँ से आया। आप लोग पावर जो वर्ड है वो day to day general life में भी यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल ये मान लीजिए कि कोई दो लड़का है, ठीक है, ये हो गया, फिर से हमारा फेवरेट है खल्ली और दूसरा है बल्ली, ठीक है। तो, तो खल्ली और बल्ली है, दोनों एक ही काम को करते हैं, दोनों एक ही काम को करते हैं, ठीक है। अब दोनों एक काम को करते हैं और ये जो लेता है एक घंटे में उसी काम को करता है और ये सोचिए कि दो घंटे में करता है, राइट। तो ऑब्वियस सी बात है कि कोई आपसे पूछेगा, आप भी उसको जज करेंगे, बोले कि यार खल्ली के पास ज़्यादा पावर है, वो फटाफट काम को करता है, तब तेज़ी से करता है, राइट। दोनों तो काम, दोनों ने काम तो किया एक ही, लेकिन इसने थोड़ा स्लोली किया और इसने थोड़ा फास्ट किया। मतलब हम लोग ये बोल सकते हैं कि किसी भी काम को, किसी भी काम को कितना जल्दी आप करते हैं वो आपको दिखाता है कि आपके पास कितना पावर है। जिस काम कि, जिस काम को आप जितना जल्दी करेंगे तो आप बोलेंगे कि उसमें आपने ज़्यादा पावर इनपुट किया है, आपका पावर मतलब ये बोलिए कि आपका पावर ज़्यादा है। तो पावर भी एक्चुअली फिजिक्स में भी जो पावर है वो कुछ नया बात नहीं है, हम लोग डे टू डे लाइफ में यूज़ करते हैं उसको। हम लोग बोलते हैं क्या कि जिस वर्क को जितना जल्दी किया जाए उस केस में हम लोग बोलेंगे कि पावर उसका ज़्यादा है। या ये बोलिए कि rate of doing work is called power. किस रेट से आप काम करें, अगर जल्दी जल्दी आप काम करें तो आपका पावर ज़्यादा है, आप अगर धीमे धीमे काम करें तो आपका पावर कम है। तो सिंपल वर्ड में अगर मैं बात बोलूँ कि पावर क्या होता है तो rate of doing work, rate of doing work, ठीक है, इसको हम लोग पावर इज कॉल्ड पावर, आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है, मतलब इतना काफ़ी है। तो अब देखिए, अब रेट ऑफ डूइंग वर्क, तो हम लोग एक्चुअली पावर को दो तरीके से दिखा सकते हैं। कभी-कभी आपसे होता है कि पूछता है कि एवरेज पावर कितना है या इंस्टेंटेनियस पावर कितना है, ठीक है। तो अगर हम लोग एवरेज पावर की बात करें, क्योंकि आपको पता है कि फिजिक्स में हमेशा दो चीज़ें पढ़नी होती है, एवरेज और इंस्टेंटेनियस। तो एवरेज पावर, तो एवरेज पावर, तो अगर आपसे पी एवरेज बोला जाए तो आप बोलेंगे कि delta W by delta T, किस रेट से आप काम को कर रहे हैं, work done per unit time, ठीक है। रेट ऑफ डूइंग वर्क ये भी बोल सकते हैं हम एक्चुअली इसको कि work done per unit time, work done per unit time, कि मतलब कोई यूनिट टाइम है, यूनिट टाइम अगर फिजिक्स की बात करें तो यूनिट टाइम हम लोग एसआई जो है वो एक सेकंड लेते हैं। तो बेसिकली हम लोग ये बोल सकते हैं कि एक सेकंड में आप कितना काम कर रहे हैं उसको हम लोग बोलेंगे कि पावर, आपका पावर हो गया, राइट। तो एवरेज पावर जो हो गया आपका delta W by delta T, मान लो कि आपने कुछ काम किया डेल्टा टी टाइम में, तो पर यूनिट टाइम में आपने कितना काम किया, delta work, total work done divided by total time taken, right. अगर हम लोग बात करें इंस्टेंटेनियस पावर की, ठीक है, इंस्टेंटेनियस पावर की। तो इंस्टेंटेनियस जो पावर हो गया आपका, इसको हम लोग सिंपली पी से दिखाते हैं, तो इसको हम लोग बोल सकते हैं D W by D T, right. अब हम लोग पावर को ऐसे भी लिख सकते हैं D W by D T. अब ये क्या होता है कि D by D T F dot D S, right. F dot क्या हो गया आपका डी एस। तो देखिए हम लोग ये मान सकते हैं किसी मोमेंट पे अगर आपको पावर निकालना हो तो उस मोमेंट पे हम लोग फोर्स को मान सकते हैं कांस्टेंट और लिखेंगे D S by D T, D D है वहाँ चला गया, राइट। तो D S by D T क्या हो गया आपका, डी एस बाई टी हो गया we, velocity, right. तो आप बोल सकते हैं कि जो पावर हो गया वो इंस्टेंटेनियस पावर, ये बोलिए कि इंस्टेंटेनियस जो पावर हो गया आपका एफ डॉट we. ये भी एक तरीके से काफ़ी इंपॉर्टेंट फार्मूला है, ठीक है। बिल्कुल ही आसान चीज़ है पावर, लेकिन देखने में थोड़ा लगता है कि क्या है, कोई लंबा चौड़ा सा चीज़ है, राइट। एवरेज पावर अगर बात करें तो आपको वर्क दे देगा, आपसे टाइम, आपको टाइम दे देगा, आपको निकालना है कि एवरेज पावर कितना हुआ। कभी-कभी क्या होता है कि हम लोग को वर्क डन नहीं कैलकुलेट कर पाते, कुछ दूसरे तरीके से पूछता है। तो होता है क्या कि वर्क डन आप ऐसे भी कैलकुलेट कर सकते हैं, जो वर्क डन होता है नेट वर्क डन बोलिए, या एक सोचिए कि एक ही फोर्स अगर काम कर रहा हो, if only one force is acting, मैं ऐसा बोल देता हूँ आपका, if only one force, only, अब इसको वन कैसे किया जाए, one force is acting, then हम लोग ये बोल सकते हैं डेल्टा डब्ल्यू जो होगा आपका चेंज इन काइनेटिक एनर्जी के बराबर होगा, ठीक है। अगर दो तीन लोग मिलकर कर रहे हो तब अलग बात है, लेकिन अगर एक ही फोर्स उस पर एक्ट हो रहा है, राइट, अगर उस पर एक ही फोर्स एक्ट हो रहा है तो जो भी वर्क होगा वो डायरेक्ट किसमें जाएगा, काइनेटिक एनर्जी में। तो उस केस में आपको एवरेज पावर कैलकुलेट करना हो तो direct delta W by delta T के बजाय आप लिख सकते हैं delta K change in kinetic energy by time taken, right. तो ये भी आपका एक तरीका हो गया, ठीक है। तो ये एवरेज तरीके एवरेज पावर हो गया। हाँ, इंस्टेंटेनियस पावर में एक और भी बात बताना है मेरे को। मेरे को क्या बताना है कि आपका जो हो गया, मैंने, चलिए हम लोग सिंस यूज कर लेते हैं थोड़ा। सिंस हम लोग ये, हम लोगों ने ये बोला कि P is equal to, P is equal to what is D W by D T. तो आप ये बोल सकते हैं कि जो डी डब्ल्यू होगा आपका वो होगा पी डी टी, राइट। अब सबको पता है कि इंटीग्रेशन, दुनिया में जो इंटीग्रेशन होता है वो क्या रिप्रेजेंट करता है, वो खौफ रिप्रेजेंट करता है, राइट। ऐसा बात नहीं है, जो इंटीग्रेशन होता है एक्चुअली वो area of P versus T graph, ठीक है। तो आपसे पूछे कि area of P versus T graph क्या देगा, तो आप बोल सकते हैं कि वो देगा आपका वर्क डन। वो क्या देगा आपका, वर्क डन देगा, राइट। और एक और बात कि पावर इंटू टाइम भी आपका वर्क डन होता है। अगर आपका पावर कांस्टेंट हो, if power is constant, हम लोग बोल सकते हैं If power is constant, ठीक है, हम लोगों ने यहाँ से यहाँ आया है। If power is constant, अगर आपका पावर कांस्टेंट हो तो उस केस में आपको इंटीग्रेशन करने की जरूरत नहीं है, आप सबको दुनिया में मालूम है, ठीक है, बच्चा बच्चा जानता है कि अगर कोई चीज़ें कांस्टेंट हो तो उसको इंटीग्रेट करने की ज़रूरत नहीं है। तो अगर पावर कांस्टेंट हो तो आप delta W is equal to लिख सकते हैं कि पावर इंटू क्या लिख सकते हैं, डायरेक्ट टाइम, वो आपका दे देगा वर्क डन, ठीक है। तो ये आपका पावर के फॉर्मूले हो गए, करेक्ट, इसको आपको ध्यान में रखना है। हाँ, एक और बात, बात यह है कि नोट में लिखिए जैसे भी लिखिए, और ये भी बात है कि मैंने अभी बोलकर भूल गया कि मैं क्या बात बोलना था। एक्चुअली हाँ, बात ये बोलना था कि इफिशियंसी जो वर्ड है आपको यहाँ पर यूज़ किया जा सकता है, लेकिन हम लोग एक्चुअली में इफिशियंसी जो है वो थर्मोडायनेमिक्स में पढ़ते हैं। लेकिन इफिशियंसी अगर आपसे पूछा जाए कि इफिशियंसी क्या होता है, तो इफिशियंसी इसको हम लोग ईटा से डिनोट करते हैं, ठीक है, इसको हम लोग ऐसे ईटा बोलते हैं। तो इफिशियंसी एक्चुअली होता है क्या, सोचिए कि इफिशियंसी आप कितना बोलेंगे, ठीक है, कैसे डिफाइन करेंगे। तो हम लोग ऐसे इफिशियंसी को बोल सकते हैं कि आपने कितना इनपुट दिया और उसके बजाय आपको कितना आउटपुट मिला। मान लीजिए कि आप किसी को सौ रुपये दिए, ठीक है, और वो काम कर रहा है पचास रुपये का, तो उसका एफिशिएंसी आप क्या बोलेंगे, बोलेंगे कि फिफ्टी परसेंट है, आधा वो काम कर रहा है, ठीक है। अगर आपने किसी को सौ रुपये दे रहे हैं और काम आपका कर रहा है बस पचास रुपये का, तो आप एफिशिएंसी कितना बोलेंगे, उस आदमी का जो एफिशिएंसी है वो कितना बोलेंगे आप, आप बोलेंगे कि उसका एफिशिएंसी है फिफ्टी परसेंट। तो उसी के बेसिस पे यहाँ भी एफिशिएंसी डिफाइन किया गया है। आपको एफिशिएंसी जो डिफाइन किया गया वो ऐसे डिफाइन किया कि पावर आउटपुट, जो आउटपुट आपको मिला डिवाइड बाई जितना आपने इनपुट दिया, ठीक है। वो इंजन्स वगैरह में हम लोग इसको यूज़ करते हैं कि आपने इंजन में खर्च कितना किया और आपको आउटपुट कितना मिला। सिंपल वर्ड में ये बोला जाए कि मान लें कि आपने सौ रुपये का पेट्रोल जलाया, एक सेकेंड, आपने सपोज कीजिए कि सौ रुपये का इंजन में पेट्रोल जलाया, कोई आपका इंजन है, ठीक है, उसमें सौ रुपये का आपने पेट्रोल जलाया और आपका बस काम हुआ पचास रुपये का या पचहत्तर रुपये का। अगर पचहत्तर रुपये का काम हुआ तो आप बोल सकते हैं कि उसका जो एफिशिएंसी है वो सेवेंटी फाइव परसेंट है, या ये बोलिए कि जीरो पॉइंट सेवन फाइव है, परसेंटेज में सेवेंटी फाइव परसेंट हो जाएगा, राइट। तो हम लोग ऐसे एफिशिएंसी को दिखाते हैं, कितना आपको मिला और आपने कितना उसको इनपुट दिया। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करते हैं। पावर के क्वेश्चंस आसान होते हैं, मैं आपको बता दूं, इससे ज़्यादा टफ क्वेश्चंस नहीं होते हैं, लेकिन लोगों को टफ लगता है ये, क्योंकि इसको लोग इग्नोर कर देते हैं। तो क्वेश्चन ये है कि power delivered by force on a body varies as P is equal to this, find work done by the force in three second. तो तीन सेकंड में आपको वर्क डन निकालना है। तो मैं याद सोचूंगा कि पावर से वर्क डन कैसे निकालते हैं। तो आपको अगर नहीं याद है तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं कि जो पावर होता है, बेसिक फार्मूला है डी डब्ल्यू बाई क्या, डी टी, राइट। यहाँ वेरिएबल है पावर।
तो आप डिफ्रेंसिएशन का यूज बिल्कुल कर सकते हैं। यहाँ से आपको डी डब्ल्यू मिल जाएगा आपका पी डी टी। अब यहाँ से आपको आइडिया लगेगा कि हम लोग एक्चुअली कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो आप यहाँ लिखेंगे delta W is equal to P D T integration, right. तो चलिए पावर का वैल्यू पुट कर देते हैं, three T square plus two T, three T square plus two T and D T and integrating from three second से में पूछा गया है, राइट। तो आप जीरो से थ्री सेकेंड तक इसको आप इंटीग्रेट कर देंगे। तो जो डेल्टा डब्ल्यू जो आपका वर्क डन आ जाएगा वो आपका आ जाएगा एक्चुअली थ्री टी स्क्वायर, तो थ्री टी स्क्वायर का integration T cube by three हो जाएगा, प्लस आपका two T square by two. आप लोगों ने इंटीग्रेशन पढ़ रखा होगा, नहीं पढ़ रखा है तो आप जो मैथमेटिकल टूल्स है उसका वीडियो देख लीजिए, दो वीडियो है इंटीग्रेशन के, वहाँ आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से आ जाएगा। तो इसको आप लिख सकते हैं T cube plus T square and integrating from zero to three second. Now if you put the value, you will get three cube plus three square minus zero, which is going to be equal to delta W is equal to three cube is how much? Is 27 plus 9, तो ये आपका 36 जूल हो जाएगा। हाँ, एक और आपको बता दूं कि दुनिया में सबको मालूम है कि पावर का जो यूनिट है, जो आपका पावर का यूनिट है वो क्या होता है, वॉट, ठीक है, ठीक है, आप लोगों ने एम एम ए से सीख रखा होगा। चलिए अब क्वेश्चन है कि क्वेश्चन नंबर टू में दिया हुआ कि power deliver to a body is given in the diagram. जो पावर वर्सेस टी ग्राफ दिया हुआ है, पी वर्सेस टी ग्राफ, और पी वर्सेस टी ग्राफ से आपके दिमाग में एक ही बताना चाहिए कि एरिया निकालना है, ठीक है। If the body has mass three K G then find, आपको निकालना है क्या कि net work done on the body, on the body in three ten second, तो टेन सेकेंड में आपका नेट वर्क डन कितना होगा, ठीक है। फिर आपको निकाला गया है कि पूछना है कि speed of body at T is equal to ten second, T is equal to ten second में कितना होगा उसका speed if it starts from rest. तो हम लोग देखिए आइडिया कैसे, क्वेश्चन को अप्रोच कैसे करेंगे। तो सबसे पहले आपको दिया हुआ है पीटी ग्राफ, आपको दिया क्या गया है पीटी ग्राफ। अब पीटी ग्राफ का जो एरिया होता है वर्क डन रिप्रेजेंट करता है। पीटी ग्राफ का जो एरिया होता है क्या रिप्रेजेंट करता है, वर्क डन, राइट। तो सबसे पहले आप इसका एरिया निकालेंगे, ऊपर का एरिया ए वन मानेंगे आप, नीचे का एरिया आप ए टू मानेंगे। और एरिया वाले चैप्टर में जब मैंने ये पढ़ा रहा था इंटीग्रेशन के टॉपिक में ही मैंने डिस्कस किया था कि आपको पता है कि ऊपर के एरिया को हम लोग पॉजिटिव लेते हैं और नीचे के एरिया को क्या लेते हैं हम लोग, नेगेटिव लेते हैं, राइट। तो जो पीटी ग्राफ का एरिया है वो आपका दे देगा वर्क डन। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपका हो जाएगा।
सेकेंड क्वेश्चन बनाने के लिए आपको ये पता है कि जो वर्क डन होता है किसी बॉडी का, जो नेट, किसी बॉडी पे नेट वर्क डन जो होता है वो चेंज इन काइनेटिक एनर्जी के बराबर होता है। हम लोग इसको वर्क एनर्जी थ्योरम बोलते हैं कि net work done by all the forces is equal to change in kinetic energy. तो उससे आप निकाल सकते हैं चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, उस एरिया के बराबर जो होगा आपका चेंज इन काइनेटिक एनर्जी होगा। और चेंज इन काइनेटिक एनर्जी आपको पता है तो फाइनल स्पीड पता हो सकता है क्योंकि इनिशियल स्पीड इन्होंने दे रखा है जो कि जीरो है। इनिशियल स्पीड आपका कितना है, जीरो है। तो आप इस क्वेश्चन को पॉज कर कर आप प्रोसीड कर सकते हैं। बिल्कुल क्लास में हम लोग ऐसे ही अटेम्प्ट करते हैं, आप घर में भी आप ऐसे अटेम्प्ट कीजिए, आपके क्वेश्चंस बनने शुरू हो जाएँगे। लेकिन अगर आप सॉल्यूशन देखेंगे तो सॉल्यूशन देखने में मज़ा तो बहुत आता है, लेकिन को जब क्वेश्चन बनाने की बारी आती है तो फिर लगता है कि यार थोड़ा सा कोई हिंट दे देता है, राइट। जो थोड़ा सा जो हिंट होता है ना, उसको आदत, उस आदत को छुड़ाना जो है बहुत मुश्किल होता है। तो चलिए हम लोग डिस्कस करते हैं इसको। तो हम लोग क्या बोलेंगे पार्ट वन में कि delta W is equal to area of PT graph, right. तो यहाँ मैं एरिया अगर बात करूँ तो आपको हो जाएगा ए वन, मैं नीचे के एरिया को ए टू लेता हूँ, मैग्नीट्यूड को ए टू लेता हूँ, राइट। आपको पता है कि नीचे का एरिया निगेटिव होता है क्योंकि उसका हाइट जो है निगेटिव माइनस फाइव आप देख सकते हैं। जो ए वन का जो वैल्यू है आपका, आप देख सकते हैं जो ट्रायंगल है, half into the base is eight and the height is ten minus A two is half into the base is two and height is five. Actually हम लोग माइनस ऑलरेडी लगा रखा है। तो ये आपका हो जाएगा, आप काटेंगे तो फोर्टी माइनस आपका जो हो जाएगा five which is equal to thirty five. तो जो वर्क डन आपका हो गया डेल्टा डब्ल्यू, जो नेट वर्क डन हो गया वो आपका थर्टी फाइव जूल हो चुका है, करेक्ट। चलिए हम लोग सेकेंड पार्ट को डिस्कस करते हैं। आपको पता है कि जो डेल्टा डब्ल्यू होता है net work done is equal to change in kinetic energy के बराबर होता है। तो आप लिख सकते हैं जो नेट वर्क डन हो गया है थर्टी फाइव हो गया है, चेंज इन काइनेटिक एनर्जी होगा half M V two square minus V one square, और you can say thirty five is equal to half M is I think three K G, three K G right. आप लोग सोचेंगे थ्री के जी मैंने क्यों ले रखा है, एक्चुअली मैं सोच रहा था कि कौन इतना सिंपल कैलकुलेशन दे, थोड़ा मजा किया जाए कैलकुलेशन को डिफिकल्ट कर कर। तो हाँ, ये क्वेश्चन कैलकुलेशन थोड़ा दिक्कत हो चुका है। तो आपको लिख सकते हैं इसको seventy by three under root, ये आपका we square actually हो जाएगा सेवेंटी बाई थ्री। तो इसको आपको अंडर रूट लगाने की जरूरत नहीं, ज़रूरत नहीं है। और जब आप वी लिखेंगे तो वी जो हो जाएगा under root seventy by three metre per second.
ठीक है, बहुत लोग कैलकुलेशन के लिए ही परेशान होंगे वहाँ, ठीक है, ज़रूरत नहीं है, आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। कैलकुलेशन के लिए आप थोड़ा आपको खुद से प्रैक्टिस करना होगा, आपको खुद पे कॉन्फिडेंट लाना होगा, कॉन्फिडेंस लाना होगा खुद में, ठीक। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री को डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री में दिया हुआ कि power versus time graph for a given force is given. मतलब ये बोला गया है, जो हिंदी व्यूअर्स हैं उनके लिए मैं रूपांतरण कर दूं कि दिया हुआ है P वर्सेस टी ग्राफ, किसी फोर्स का जो है P वर्सेस टी ग्राफ दिया हुआ है। Then work done by the force up to time T naught, जो पूछा गया है कि उस फोर्स के द्वारा जो वर्क डन होगा वो टी नॉट टाइम तक कैसे वेरी करेगा। इसमें से ऑप्शंस आपको चूज करने हैं। एक बार फिर से मैं रिपीट करता हूँ कि P versus T graph, power versus time graph of a force is given and you have to figure out how the work done by that force is varying with time till time T naught. Till time T naught मतलब टी नॉट टाइम तक वो कैसे वेरी करेगा। तो ऑप्शंस में दिए गए हैं कि फर्स्ट इंक्रीज करेगा, then decrease, first decreases then increases, always increases and always decreases, right. देखिए तो मैं बता रहा हूँ कि जिसमें जो सही आंसर है वो होगा आपका कि फर्स्ट डिक्रीजेज then increases. मुझे मालूम है आप लोगों ने यही चूज किया है, ठीक है। आप लोग अभी खुश हो चुके हैं, वीडियो को बंद कर कर आप लोग आराम से घूमने चले गए होंगे कि मैं तो अब आ गया, लेकिन वो आंसर नहीं है, वो जो है आपका आंसर नहीं है, ठीक है। ये ऐसा सभी लोग सोचते हैं क्योंकि उनको ग्राफ देखकर आदत है कि अरे यार तो डिक्रीज कराए इंक्रीज कराए, अरे वो तो पावर डिक्रीज कराए फर्स्ट इंक्रीज then increase कराए। जो पावर का वैल्यू है वाई एक्सिस रीड किसका करेगा वैल्यू, वो पावर का वैल्यू रीड करेगा। तो पावर जो है वो डिक्रीज कर रहा है फिर इंक्रीज कर रहा है, राइट। लेकिन अगर मैं बात करूँ वर्क डन की, तो वर्क डन तो दुनिया में सबको मालूम है कि पावर और टाइम ग्राफ के एरिया होता है। तो आपसे पूछा है कि इतनी देर के लिए वर्क डन कितना होगा, तो आप बोलें कि इतने एरिया के बराबर होगा जो आपका एरिया इधर आ गया, राइट। फिर आप थोड़ा और बोलें कि इतने टाइम में कितना वर्क डन हुआ, तो आप बोलें कि नेक्स्ट टाइम में मतलब जीरो से ऑब्वियसली शुरू किया जा रहा है, जीरो से टू सेकेंड मान लिया जाए तो जीरो से टू सेकेंड तक इतना आपका वर्क डन होगा इतने एरिया के बराबर। जीरो से अगर फोर सेकेंड से आप तक कोई पूछे तो आपका फिर से एरिया बढ़ चुका है। जीरो से सिक्स सेकेंड से पूछे तो आप फिर से आपका एरिया बढ़ चुका है। तो जैसे जैसे आप टाइम को बढ़ाते जाएंगे, जैसे जैसे आप टाइम को बढ़ाते जाएंगे, जो एरिया अंडर the curve है वो आपका बढ़ते जाएगा। एरिया अंडर the curve क्या होता है, बढ़ जाएगा। तो always increases, don't get confuse, right. और आपको घूमने नहीं जाना है, आपको अभी बहुत कुछ पढ़ना है, इतने में खुश होने की ज़रूरत नहीं है। हाँ खुश बिल्कुल हो सकते हैं, ऐसा नहीं है खुश होने की ज़रूरत नहीं, लेकिन आपको अभी थोड़ा और सीखना है, राइट। तो जो करेक्ट ऑप्शन है, because the explanation is because area under curve is always increasing with time, because, because area under curve is always increasing with time, ठीक है। तो अगर एरिया अंडर कर्व आपका इंक्रीज हो रहा है हमेशा तो आपका वर्क डन हमेशा क्या होता है, बढ़ता जाएगा, राइट। चलिए इस क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। ये क्वेश्चन आपका जो है वो एनसीईआरटी में भी दिया हुआ है। एनसीईआरटी में इसको थोड़ा अलग तरीके से पूछा है, दो क्वेश्चंस को उन्होंने दो पार्ट में कर दिया इसको। क्वेश्चन काफ़ी अच्छा है, इससे आपको एक आइडिया मिलेगा, राइट। एनसीईआरटी को हमेशा गार्बेज आप ना समझा करें, उसके क्वेश्चन अच्छे होते हैं, उसके थ्योरी जो होते हैं वो ऐसे होते हैं जो पढ़ा हुआ आदमी है उसी को समझ में आएगा और बाकी लोग चना चबाएंगे, राइट। तो चलिए हम लोग सोल्यूशन करते हैं इस क्वेश्चन को पढ़ने के बाद। तो क्वेश्चन में ये दिया हुआ कि if a constant power P naught is delivered to a body of mass M, value को हम लोग चूज करते जाते हैं, right. Body of mass M P naught is delivered, then find a speed of body as a function of, first में आपको निकालना है टाइम, दूसरे में निकालना है पोजीशन। तो मैं क्वेश्चन को हिंदी में रूपांतरण कर देता हूँ। क्वेश्चन ये दिया हुआ है कि एक constant power P naught deliver किया जा रहा है, किसी बॉडी को एक कांस्टेंट पावर डिलीवर किया जा रहा है। बॉडी का मास जो है एम है, आप उसको पुश कर रहे हैं, सपोज कीजिए कि कांस्टेंट पावर देते जा रहे हैं और उसको पुश करते जा रहे हैं और बॉडी का मास जो है एम है। तो आपसे पूछा गया है कि उसका स्पीड टाइम के साथ कैसे वेरी करेगा और पोजीशन के साथ, मतलब वो जैसे जैसे आगे जाएगा उसका पोजीशन चेंज होगा तो पोजीशन के साथ कैसे वेरी करेगा, right. Consider, consider body started from rest. Actually ये बॉडी लिखा हुआ है, मैं थोड़ा कट कॉपी कर रहा हूँ उसके कारण कट गया होगा ये। तो consider body started from rest, ठीक है। तो आपको कंसीडर करना है कि बॉडी ने रेस्ट से शुरुआत की है, करेक्ट। तो चलिए हम लोग इसको डिस्कस करते हैं। तो देखिए बहुत लोग इसमें सोचेंगे क्या, एक मैं आपको यहाँ पर एक बात बता दूं कि देखिए पावर जो होता है, पावर जो होता है एफ डॉट वी, ठीक है। एक्चुअली बच्चे ने काफ़ी अच्छा क्वेश्चन एक पूछा, एक बार पूछा था कि अगर पावर कांस्टेंट है तो क्या सर हम लोग ये बोल सकते हैं कि फोर्स कांस्टेंट है? तो देखिए ऐसा नहीं बोल सकते हैं। रीज़न ये है आपका कि अगर आपका पावर कांस्टेंट, अगर आप मानते हैं कि फोर्स कांस्टेंट है, ठीक है, उससे मैं शुरुआत करता हूँ। अगर आप मानते हैं कि फोर्स कांस्टेंट है तो उसके पास एक्सेलरेशन होगा, और अगर उसके पास एक्सेलरेशन होगा तो उसका वेलोसिटी जो होगा चेंज करेगा, मतलब इंक्रीज हो सकता है, डिक्रीज हो सकता है। और जैसे ही वेलोसिटी उसका चेंज करेगा तो आपका पावर जो है वो कांस्टेंट नहीं हो सकता है, पावर जो है आपका कांस्टेंट नहीं हो सकता है। तो इसका मतलब आप ये ध्यान रखें कि if power is constant, Power is constant. Actually objective में भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन बन सकता है। कि आपसे पूछा कि if power is constant does that mean the force is constant? No, the force is not constant. तो ऐसे ऐसे क्वेश्चंस को एक्चुअली आपको क्वेश्चन को बनाने से मतलब नहीं रखना है, उसके आसपास इर्द गिर्द भी देखना है, चारों तरफ उसके देखना है, आपको डरना नहीं है। यही बात होती है जो क्वालिफाई करते हैं क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं, ठीक है, वो सोचते रहते हैं कि हमेशा कुछ अलग ना पूछ दे, नहीं, उसे आपको डरना नहीं, उसको आपको फेस करना है। तो if power is constant then force is not constant, force is not constant, ठीक है। अगर आपका पावर कांस्टेंट होगा तो फोर्स कांस्टेंट नहीं होगा। ये बोलिए कि अगर फोर्स आपका कांस्टेंट होगा तो पावर कांस्टेंट नहीं होगा। और reverse is also true, reverse is also true, correct. Reverse का मतलब आप समझ सकते हैं कि रिवर्स मतलब है कि अगर फोर्स आपका कांस्टेंट होगा तो पावर कांस्टेंट नहीं होगा। मैं इसको साथ लिख देता हूँ कि if force is constant then आप बोल सकते हैं कि power is not, not what constant, right. चलिए इसको हम लोग रिवर्स इरेज कर देते हैं, राइट। तो चलिए हम लोग इसको सॉल्व करना शुरू करते हैं। तो देखिए क्वेश्चन को प्रोसीड कैसे किया जाता है, और एक्चुअली इसमें आप ये भी सीखेंगे डिफरेंशिएशन वाले क्वेश्चन को कैसे डील करते हैं। तो फर्स्ट केस में आपको सॉल्व करना है कि, अ, आपको निकालना है कि find, find speed as a function of time. तो पहले मैं लिखता हूँ कि पावर जो होता है आपका F dot V, F dot क्या होता है वी, ठीक है। अब देखिए एक ही फोर्स आपका एक्ट हो रहा है, तो आप ये बोल सकते हैं कि जैसे जैसे आपका जिस डायरेक्शन में आपका फोर्स एक्ट होगा उसी डायरेक्शन में आपका, अ, वेलोसिटी भी होगा, राइट। वेलोसिटी भी इधर होगा, आपका फोर्स ऐसे भी एक्ट होगा, इसी डायरेक्शन में एक्ट हो रहा होगा। और मान लीजिए जाए कि बॉडी एक्स डायरेक्शन में आपका मूव कर रहा है, तो इसलिए मैं सारे को एक्स में ब्रेक कर सकता हूँ। अब पावर जो होगा आपका पी नोट हो चुका है, P naught is equal to आप लिख सकते हैं इसको एफ भी कॉस जीरो, ठीक है। आपको ये मानकर चलना है कि बॉडी फोर्स के डायरेक्शन में, बॉडी ने शुरुआत किया है रेस से यार, तो बॉडी अगर शुरुआत किया है रेस से तो जिस, जिस डायरेक्शन में आप उसको पुश करते हुए चलेंगे एक्स डायरेक्शन में, तो उसी डायरेक्शन में बॉडी भी जाएगा, वेलोसिटी उसका उसी डायरेक्शन में होगा, राइट। तो power is equal to F V cos theta, तो एफ इज इक्वल टू इसको एफ भी। अब देखिए मैं इसको बैठ कर सोचते रहूँगा, मेरे को ये रखना है कि यहाँ जो निकालना है वो इस तरह से करना है कि मेरे को वेलोसिटी जो है टाइम के फॉर्म में निकालना है। जो वेलोसिटी है वो किसके फॉर्म में निकालना है, टाइम के फॉर्म में, राइट। तो वैसा करने के लिए मैं ये करूँगा कि फोर्स को मैं एक्सेलेरेशन के फॉर्म में लिखूंगा और एक्सेलेरेशन को वेलोसिटी के फॉर्म में, और पी नॉट तो आपका कांस्टेंट है, तो पी नॉट के कांस्टेंट के टर्म में आएगा, right, M A into V. अब P naught is equal to M, acceleration को वेलोसिटी के टर्म में हम लिख सकते हैं D by D T into V, right. आप वी को एक साइड कर लीजिए तो आप लिख सकते हैं कि V D V is equal to P by M into D T. आप इंटीग्रेशन साइन पुट कर सकते हैं, जीरो टू टी टाइम आप पुट कर सकते हैं, और वेलोसिटी जो होगा जीरो से भी, ये दिया गया है कि बॉडी ने रेस्ट से शुरुआत की है, राइट। तो डी वी का इंटीग्रेशन जो वी डी वी का हो जाएगा आपका वी स्क्वायर बाई टू, आप जीरो टू we बोलिए, और ये आपका पी बाई एम और डी टी का तो इसे आपका टी हो जाएगा, राइट। आप लिमिट पुट कीजिए, बात बराबर है। तो इसको आप बोलेंगे कि V square by two is equal to P T by M, और you can say V is equal to two P T x second. आप बोल सकते हैं V is equal to two P T by M का अंडर रूट, राइट, का अंडर रूट, तो ये आपका वेलोसिटी होगा। अब बहुत सारे क्वेश्चन में ये पूछा करता है वो कि वेलोसिटी टाइम से कैसे रिलेट हुआ, तो हम लोग ये बोल सकते हैं कि velocity is proportional to T to the power half, velocity is proportional to T to the power half, ठीक है, टाइम के साथ ये ऐसे वेरी करेगा। तो ये भी एक टाइप का क्वेश्चन ही है एक्चुअली। चलिए अब हम लोग सेकेंड पार्ट में आते हैं। अब सेकेंड पार्ट में सोचिए कि आप सो अगर बिल्कुल आप सोचिए कि आपको कुछ नहीं आता तो सेकेंड पार्ट में आप कैसे सोचेंगे। आपको निकालना है, अ, velocity as function of, as a function of x, right. तो velocity as a function of x निकालना है, करेक्ट। तो अब देखिए यहाँ पर हम लोग चेंज कहाँ कर सकते हैं, एक्चुअली हम लोगों को चेंज यहाँ पर हो जाना है। जिस तरह से मैंने एक्सेलेरेशन को वेलोसिटी और टाइम के फॉर्म में लिखा, तो एक्चुअली वेलोसिटी आपका टाइम के फॉर्म में आ चुका है क्योंकि आपने इक्वेशन में टाइम को इंक्लूड किया है। वही अगर आपको एक्स को इंक्लूड करना हो तो आप एक्सेलेरेशन को रिप्लेस करते वक्त वेलोसिटी और एक्स के फॉर्म में लिखेंगे, राइट। तो वहीं से मैं प्रोसीड कर रहा हूँ, तो आप लिखेंगे P naught is equal to P naught is equal to M A into V, और you can say P naught is equal to M V D V by D X, right, into V, correct. तो यहाँ से आप लिखेंगे क्या कि V square D V is equal to P naught by M into D X, correct. अब इसको आप इंटीग्रेशन में पुट कर सकते हैं, तो आप जीरो से सपोज कीजिए एक्स पे पहुंच चुके हैं। अब मान लीजिए कि यहाँ पर नया शुरुआत आप ऑरिजिन से की है, ठीक है, आपको as a function of displacement निकला है तो डिस्प्लेसमेंट शुरुआत में आपका जीरो ही होगा, ठीक है। तो डिस्प्लेसमेंट, अ, आप जीरो मान लीजिए, तो ये वेलोसिटी जो है आपका वहीं से आपने शुरुआत की है तो जीरो से आपका भी हो चुका है।
तो आप इसको लिख सकते हैं कितना, तो आप लिख सकते हैं इसको वी एस एक्चुअली लिख सकते हैं V cube by three integrating from zero to V is equal to P naught X by M, right. तो यहाँ आप लिख सकते हैं वी क्यू बाई थ्री, आप लिमिट पुट करने के बाद जो आएगा P naught X by M, यहाँ से जो वी का वैल्यू आ जाएगा वो आ जाएगा three P naught X by M का क्यूबिक रूट का कितना आ जाएगा, क्यूबिक रूट, करेक्ट। तो ये आपका आंसर हो जाएगा, करेक्ट। चलिए, तो इस वीडियो में इतना ही। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पावर पे ही कुछ और क्वेश्चन करेंगे। तो तब तक के लिए bye bye and thank you.